Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम करेंगे stepbystepmakeup के स्टेप्स आपको मैं हम बताएंगे इस वीडियो में। तो इसको मैंने सिस्टमेटिकली लिखा हुआ है, आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हो या ऐसे ही आप इसको देख लो और समझ लो। बट मैं कहूँगी आप स्क्रीनशॉट ले लो और अपने Notes बना लो इसके, जिनको पार्लर के कोर्स में इंटरेस्ट है, जिनको मेकअप सीखने का है। वैसे मेरी मेकअप की सीरीज़ चल रही है, आप चेक कर सकते हो। आ, मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। अब हम आई मेकअप कर रहे थे उसमें, तो चलिए आज मैंने छोटा सा वीडियो बनाया, मैं कहा ये भी थ्योरी भी देते हैं आपको। तो सबसे पहले देखिए क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग और फोर्थ है प्राइमिंग। तो ये चारों स्टेप्स आपको हर तरह के मेकअप में करने होते हैं, चाहे पार्टी मेकअप हो, ब्राइडल मेकअप हो, self मेकअप हो, लाइट मेकअप हो, डार्क मेकअप हो, कोई भी मेकअप हो, आपको ये स्टेप्स करने ही होते हैं। तो क्लेंजिंग, फेस को क्लीन करना होता है फेस वॉश से, टोनिंग करनी होती, पोर्स बंद हो ताकि मॉइस्चराइजिंग करनी होती है मॉइस्चराइज़र से, और उसके बाद प्राइमर लगाना पड़ता है ताकि हमारा जो मेकअप है लॉन्ग लास्टिंग स्टे रहे। तो ये चारों स्टेप्स मस्ट है हर तरह के मेकअप में आपको करने, ठीक है। अब मैं डिफरेंस बताऊंगी आपको लाइट और डार्क मेकअप में भी साथ ही। तो उसके बाद आता है हमारा करेक्शन, कलर करेक्टर, वो लगाना होता है हमें जिनके डार्क स्पॉट्स होते हैं, जैसे कि आइज़ के आसपास होते हैं जो काले घेरे या डार्क स्पॉट्स हों या इवन तिल हों, उनको भी हम छुपा लेते हैं कलर करेक्टर से। क्रायोलान की बहुत अच्छी किट आती है, उससे हम कलर करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद जो कलर करेक्शन कई लोगों के नहीं होता ये सब, तो उनको कलर करेक्शन करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है कंसीलर। तो हमें उसके बाद कंसील करने होते हैं हमारे जो भी मतलब फेस पे जो भी हमारी ब्लैकनेस होती है, जो भी लाइट स्पॉट्स होती हैं, उनको हम कंसीलर से कर सकते हैं। फिर आता है हमारा फाउंडेशन, हमें लगाना होता है। एंड उसके बाद हमारा आता है कॉन्टूर, ब्लश और हाईलाइटर। तो ये तीनों लिक्विड और या फिर क्रीम में फॉर्म में होते हैं, वो हमें लगाने होते हैं। और उसके बाद हमें पाउडर से सेट करना होता है। तो आप देख सकते हैं उससे जो पाउडर सेटिंग से पहले मैंने सब कुछ जो भी यूज़ किया, या तो वो क्रीम है या लिक्विडिश है, because ये जो है ये हम पाउडर से फिर सेट कर सकते हैं। और ये ज़्यादातर हम बहुत हैवी मेकअप्स जब करते हैं तब हम ये तीन चीज़ें करते हैं। पाउडर सेटिंग हम टीएल पाउडर यूज़ करते हैं, जिसको हम कहते हैं ट्रांसलूसेंट पाउडर। तो उसके बाद हम ब्रॉन्ज़र लगाते हैं, ब्लश लगाते हैं, हाईलाइटर लगाते हैं। ये तीनों हम पाउडर सेटिंग के बाद लगाते हैं, बट ये भी पाउडर फॉर्म में होते हैं। तो अब जैसे फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बताया, ये तीन चीज़ें जो बाद में मैंने लगाई, आप ये और पाउडर सेटिंग कर सकते हैं अगर आप लाइट मेकअप कर रहे हो। बहुत डार्क मेकअप कर रहे हो तो जो पहले तीन चीज़ें हमने जो लगाई थी, जो कॉन्टूर, ब्लश और हाईलाइटर, जो क्रीम था या लिक्विड फॉर्म में था, वो हम तब लगाते हैं जब हम बहुत हैवी डार्क मेकअप्स करते हैं, जैसे कि ब्राइडल मेकअप्स हो गए, कई पार्टी मेकअप्स हो गए। अगर आप सिंपल नॉर्मल लाइट सा मेकअप कर रहे हो तो वो तीन चीज़ें आपको लगाने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ ब्रॉन्जर, ब्लश और हाईलाइटर से भी अपना मेकअप कंप्लीट अच्छे से प्रोफेशनली कर सकते हो। इन सबको सेट करने के लिए हमें एक सेटिंग स्प्रे की ज़रूरत है जो हम एंड में लगाते हैं।